हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस video mein Ham बात करेंगे concrete ratio के बारे में। जैसा कि अगर आप कोई CONSTRUCTION का काम कर रहे हैं या करवाना चाहते हैं तो दोस्तों उसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि हम जो उसमें कंक्रीट यूज करेंगे उसका रेशियो क्या रखेंगे। तो आज के इस video mein दोस्तों हम concrete ratio के बारे में डिटेल से जानेंगे। जैसा कि दोस्तों CONSTRUCTION का काम स्टेप बाय स्टेप होता है, ऐसे ही CONSTRUCTION में यूज होने वाले कंक्रीट का रेशियो भी हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि इस video mein जो भी इंफॉर्मेशन दी जा रही है वो जी प्लस टू बिल्डिंग के लिए एप्लीकेबल है। यानी कि अगर आपका CONSTRUCTION ground floor, first floor और सेकेंड फ्लोर तक का है तो ये वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों CONSTRUCTION वर्क में सबसे पहला स्टेप होता है PCC का, यानी कि plain cement concrete. Plain cement concrete में जो कंक्रीट का रेशियो होता है वो होता है one is to four is to eight, यानी कि सीमेंट का एक बैग, सैंड का चार बैग और एग्रीगेट यानी गिट्टी का आठ बैग होता है। सेकेंड नंबर पे होता है foundation वर्क। Foundation में जो है दोस्तों सीमेंट एक बैग, सैंड टू बैग और एग्रीगेट फोर बैग रखते हैं। एक और रेशियो है दोस्तों जो यूज किया जाता है foundation वर्क के लिए, वो होता है one is to one and half and three. दोस्तों ये दो तरह के concrete ratio foundation work के लिए यूज किए जाते हैं। तीसरे नंबर पर दोस्तों आता है DPC यानी डैम प्रूफ कोर्स। तो डैम प्रूफ कोर्स के लिए दोस्तों one bag of cement, two bag of sand, four bag of aggregate, यानी कि one bag cement, two bag sand और चार बैग गिट्टी का डाला जाता है। दोस्तों अगला जो प्रोसेस है दोस्तों वो होता है plinth beam का, और plinth beam में दो रेशियो यूज की जाती है दोस्तों। एक होता है one bag of cement, two bag of sand, four bag of aggregate, और एक रेशियो जो यूज किया जाता है दोस्तों वो है one bag of cement, one and half bag of sand and three bag of aggregate.
दोस्तों अगला जो स्टेप होता है वो Column कास्टिंग का होता है और Column कास्टिंग के लिए भी सेम CONCRETE RATIO का यूज करते हैं जो plinth beam के लिए यूज किया होता है। यानी कि दो तरह का रेशियो यूज कर सकते हैं आप। एक होता है one bag of cement, two bag of sand, four bag of aggregate. और जो सेकंड रेशियो है दोस्तों वो है वो है one bag of cement, one and half bag of sand and three bag of aggregate. अगला स्टेप है दोस्तों lintel beam का। lintel beam के लिए भी वही CONCRETE RATIO यूज करेंगे जो plinth beam के लिए यूज किया है, यानी कि one bag of cement, two bag of sand, four bag of aggregate. इसमें सेकेंड रेशियो भी यूज कर सकते हैं दोस्तों, जो कि one bag of cement, one and half bag of sand and three bag of aggregate है। अगला जो प्रोसेस है दोस्तों वो brickwork का है और brickwork में जो मोर्टार यूज होता है उसका रेशियो जो दोस्तों होता है वो होता है ये वन बैग ऑफ सीमेंट और फोर बैग ऑफ सैंड। इसमें दोस्तों क्रशर सैंड का यूज करते हैं जो रेड बालू होता है। अगला प्रोसेस दोस्तों Slab कास्टिंग का है और Slab के लिए दो तरह के CONCRETE RATIO का यूज करते हैं। सबसे पहला CONCRETE RATIO है one is to two is to four और दूसरा CONCRETE RATIO है one is to one and half is to three, यानी कि एक bag of cement, two bag of sand, four bag of coarse aggregate और दूसरा ratio one bag of cement, one and half bag of sand और three bag of coarse aggregate use करते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस है दोस्तों plaster work का और plaster work के लिए दो तरह के मोर्टार का यूज करते हैं। पहला मोर्टार रेशियो दोस्तों वन बैग ऑफ सीमेंट और फोर बैग ऑफ सैंड होता है और दूसरा दोस्तों वन बैग ऑफ सीमेंट और फाइव बैग ऑफ सैंड का भी यूज कर सकते हैं आप।
तो आज के इस video mein हमने ये देखा कि जब भी हम कंस्ट्रक्शन का काम कराते हैं तो उसमें जो हम कंक्रीट यूज करते हैं उसका रेशियो क्या रखना है। दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसे ही कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वीडियोस आती रहती हैं। तो दोस्तों आपसे ये गुजारिश है कि हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.